Hello dear student, welcome back to our channel RK Centre. दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग दो दो क्वेश्चंस को डील करने वाले हैं जो आपके एग्जामिनेशन के लिए वीवीआई होने वाला है। कहने का अर्थ ये है कि आज के वीडियो में हम लोग दो क्वेश्चंस को डील करेंगे और दोनों का क्वेश्चन जो है, दोनों का आंसर जो है ना वो सेम होने वाला है। तो प्रश्न पहले देखते हैं कि आखिर प्रश्न क्या है। तो प्रश्न आपका इस प्रकार से है कि सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी ICT क्या है, इसके परिभाषित करें। उसके साथ साथ दूसरा क्वेश्चन है कि शिक्षा में ICT की विशेषताएं, उपयोग, फायदे और नुकसान का वर्णन करें। कहने का अर्थ यह है कि दोनों क्वेश्चन में ICT के बारे में बताया गया है, दोनों क्वेश्चन में ICT के बारे में पूछा गया है कि ICT क्या है उसके बारे में बताना है, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन यहाँ पे उठता है कि आखिर सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी है क्या, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी है क्या, ठीक है। तो देखिए सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी की अगर बात करें तो लिखना आपको इस प्रकार से है कि सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी का अर्थ होता है विचारों और सूचनाओं का आदान प्रदान करने का माध्यम। मीन्स अपने विचारों का, अपने सूचनाओं का आदान प्रदान करने के माध्यम को हम लोग क्या कहते हैं, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी कहते हैं, ठीक है। कहा गया है कि अर्थात वैसा माध्यम जिसके द्वारा अपने विचारों का, अपने भावों का, अपने सूचनाओं का आदान प्रदान किया जाता है उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी अर्थात ICT कहते हैं। क्या कहते हैं, ICT कहते हैं, ठीक है। मीन्स सीधा समझिएगा कि अपने बातों का दूसरे तक पहुंचाना या तो उसको सुरक्षित करके रखना ही क्या कहलाता है, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी कहलाता है, ठीक है। देखिए कहा गया है कि ICT का पूरा नाम इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी होता है। मीन्स कोई पूछेगा कि ICT का फुल फॉर्म क्या होता है तो आपको बताना है कि इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी इसका अर्थ होता है, जिसको हिंदी में क्या कहा जाता है, सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी। क्या कहा जाता है, सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी कहा जाता है, ठीक है। या तो फिर कह सकते हैं कि तकनीकी उपकरणों के माध्यम से उस ज्ञान को संरक्षित रखने अथवा उसका आदान प्रदान करने की प्रक्रिया ही क्या कहलाती है, सूचना एवं संचार तकनीकी कहलाती है। क्या कहलाती है, सूचना एवं संचार तकनीकी कहलाती है। कहने का अर्थ ये है ना कि कोई भी सूचनाओं को सुरक्षित करके रखना क्या कहलाता है, सूचना एवं संचार तकनीकी कहलाता है, ठीक है। अब देखिए उदाहरण के तौर पर समझिएगा, जैसे कि मान लीजिए कोई स्कूल है, ठीक है। अब कोई स्कूल है तो स्कूल में जो है ना अटेंडेंस बनाने के लिए क्या किया जाता है, रजिस्टर रखा जाता है, मेंटेन किया जाता है कि कितने बच्चे हैं, कितने बच्चे का फी दिया गया। लेकिन अभी जो है ना आधुनिक युग आ चुका है और अब जो है आधुनिक युग में जो है ना रजिस्टर का प्रयोग ना करके डिजिटल का जमाना आ चुका है, कंप्यूटराइज हो चुका है सब, ठीक है। अब रजिस्टर में हम लोग ना लिख करके कंप्यूटर में सबका नाम चढ़ाते हैं और वहीं पर सबको सारा डाटा को सेव रखते हैं। तो वही कहा गया है कि तकनीकी उपकरणों का प्रयोग करके अपने ज्ञान को संरक्षित रखना, मीन्स अपने सूचनाओं को, अपने डाटा को संरक्षित रखना क्या कहलाता है, सूचना एवं संचार तकनीकी कहलाता है। क्या कहलाता है, सूचना एवं संचार तकनीकी कहलाता है, ठीक है।
अब देखिए कहा गया है कि इस कार्य के लिए बहुत से तकनीकी उपकरणों का सहयोग किया जाता है। मीन्स इसके लिए जो है ना बहुत सारे तकनीकी उपकरणों का प्रयोग किया जाता है। जैसे हमारा फ़ोन में इंटरनल स्टोरेज होता है ना, ठीक है, उसी प्रकार के कई तकनीकी उपकरण हैं, जैसे कि सीडी है, डीवीडी है, हार्ड ड्राइव है, हार्ड डिस्क वगैरह होता है, ठीक है, फोटो स्टेट है, मशीन है, टेलीफोन है, टीवी है, कंप्यूटर है, प्रोजेक्टर है, ईमेल है, ई बुक है, इंटरनेट है और वेब। ये सब के थ्रू से जो है ना इंफॉर्मेशन को क्या किया जाता है, सेव करके रखा जाता है, सुरक्षित करके रखा जाता है। क्योंकि देखिए अगर हम लोग बात करते हैं ईमेल का, ईमेल आईडी आप लोग जानते होंगे, ठीक है, ईमेल आईडी में अगर हम लोग कुछ सेव करके रखते हैं ना तो वो डिलीट होता नहीं है, ठीक है। हालांकि आपका फ़ोन खो गया लेकिन फिर भी वो डाटा आपका सुरक्षित ही रहेगा। अगर आप दूसरे के फ़ोन में क्या करोगे, अपना ईमेल आईडी डालोगे तो वो सारे के सारे डाटा आपके वो फ़ोन में आ जाएंगे, ठीक है। तो वही कहा गया है कि अपने सूचनाओं को एकत्रित करके रखने का माध्यम को ही हम लोग क्या कहते हैं, सूचना एवं संचार तकनीकी कहते हैं, ठीक है। अब देखिए बातें यहाँ पे आती है सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी की परिभाषा का। किसका? सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी की परिभाषा का। तो लिखना इस प्रकार से है, कहा गया है कि प्रोफेसर एस दुबे के अनुसार से, प्रोफेसर एस दुबे ने कहा है कि संचार साधनों की व्यवस्था के कुशलतम संचालन से है जो सूचनाओं को एक स्थान से दूसरे स्थान तक प्रेषित करने में सहायता करता है। मीन्स संचार साधन एक वैसा व्यवस्था होता है, सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी एक ऐसा व्यवस्था होता है जो क्या करता है, विचारों को आदान प्रदान करने का सहायता करता है, ठीक है। तो उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी कहते हैं। दूसरा है, इन्होंने कहा है आर के शर्मा के अनुसार से, इन्होंने क्या कहा है, इन्होंने कहा है कि सूचना एवं संचार तकनीकी का आशय है जो मानव के कल्याण अथवा आवश्यकता पूर्ति हेतु सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं। मीन्स कहा गया है कि जो मनुष्यों के कल्याण के, के लिए और आवश्यकता के पूर्ति के लिए जो सूचनाओं का आदान प्रदान होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, सूचना एवं संचार तकनीकी कहते हैं। ये किसने कहा है, आर के शर्मा ने कहा है। अब यहाँ पे बातें आती है कि suchna AVN sanchar pradyogiki जो है इसका उत्पत्ति कैसे हुआ है ना, और उत्पत्ति कहाँ से हुआ आखिर। तो कहा जाता है कि सन 1950 में विश्व में सर्वप्रथम सूचना एवं संप्रेषण जगत में सूचना एवं संप्रेषण विज्ञान शब्द का प्रयोग किया गया। क्या कहा गया कि 1950 में जो है विश्व में सर्वप्रथम जो है सूचना एवं संप्रेषण जगत में सूचना एवं संप्रेषण विज्ञान शब्द का प्रयोग किया गया और धीरे धीरे जो है इसकी सीमा में वृद्धि होती गई और सन 1960 ईस्वी में औद्योगिक क्षेत्र में इसका प्रयोग किया जाने लगा, ठीक है। अब कहा जाने लगा कि और बाद में जो है कंप्यूटर एवं संप्रेषण विज्ञान का प्रयोग हमारे जीवन के लिए सभी क्षेत्र जैसे पुलिस, बैंकिंग, प्रबंधन, शिक्षा, स्वास्थ्य सेवा, चिकित्सा, सरकारी कार्यालय इत्यादि में जो है ना हर जगह जो है इसका कार्य होने लगा। जैसे मान लीजिए स्कूल है, ठीक है, तो क्या स्कूल में इसका प्रयोग नहीं होगा? होगा, जरूर होगा, क्योंकि बच्चों का रिकॉर्ड करके रखना पड़ता है, ठीक है। कोई ऑफिस है तो ऑफिस में एम्प्लॉयज़ क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, हर चीज़ों का डिटेल्स रखा जाता है, तो हर जगह जो है ना इसका प्रयोग किया जाने लगा है।
इसलिए सूचना एवं संप्रेषण विज्ञान को अब सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी भी कहा जाता है। पहले इसको क्या कहा जाता था? सूचना एवं संप्रेषण विज्ञान कहा जाता था, लेकिन अब इसको क्या कहा जाने लगा है? सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी भी कहा जाने लगा है। ठीक है, देखिए कहा गया है कि सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी का महत्व, अगर हम लोग बात करें सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी के महत्व का, तो लिखा जाता है कि जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, यह एक ऐसा टेक्नोलॉजी है जिसका उपयोग कम्युनिकेशन स्किल मीन्स अपने बातचीत करने के तरीके को बेहतर बनाने से किया जा सकता है। ठीक है, आज अगर हम कंप्यूटर के माध्यम से इंटरनेट का उपयोग करके पूरी दुनिया को सूचनाओं का आदान प्रदान कर सकते हैं, मीन्स कहा गया है कि आज हम क्या कर सकते हैं, कंप्यूटर के माध्यम से और इंटरनेट के उपयोग से जो है ना पूरी दुनिया में सूचनाओं का आदान प्रदान कर सकते हैं। और यह सब जो हुआ है, यह सब जो सफल हुआ है, वो किसके कारण हुआ है? ICT के कारण संभव हुआ है। कहा जाता है कि आज ICT का उपयोग एजुकेशन, हेल्थ और एग्रीकल्चर जैसे अनेक क्षेत्रों में जोरों शोरों से हो रहा है। किसका? ICT का प्रयोग। कहा गया कि ICT का उपयोग और महत्व इतना बढ़ गया है, मीन्स आज जो है ICT का महत्व और उपयोग जो है इतना बढ़ गया है कि शिक्षा के क्षेत्र में सभी क्षेत्रों में जो है, चाहे वो उच्च शिक्षा हो, माध्यमिक शिक्षा हो और बेसिक शिक्षा हो, ठीक है, हर क्षेत्रों में जो है ना छात्रों को दोस्तों ICT के माध्यम से उच्च श्रेणी की शिक्षा दिया जाता है। मीन्स ICT के माध्यम से जो है उच्च प्रकार का शिक्षा जो है सारे विद्यार्थियों को दिया जाता है। किसके थ्रू से? ICT के थ्रू से। ठीक है, अब देखिए बातें यहाँ पे आती है कि शिक्षा के क्षेत्र में ICT का महत्व, क्या आखिर शिक्षा के क्षेत्र में ICT का क्या महत्व रहा है, है ना। तो लिखा गया है कि शिक्षा के क्षेत्र में ICT की भूमिका अहम है। शिक्षा के क्षेत्र में ICT की भूमिका जो है अहम है, क्योंकि शिक्षा और शिक्षक बिना सूचनाओं तथा विचारों के आदान प्रदान के संभव नहीं है। मान लीजिए अगर शिक्षक शिक्षक है और विद्यार्थी है, तो क्या वो बिना बताए हुए आप समझ जाओगे? अगर शिक्षक बताएगा ही नहीं तो आप समझ जाओगे? नहीं। सिर्फ लिख के छोड़ देगा तो क्या समझ जाओगे? नहीं। तो वही कहा गया कि शिक्षा और शिक्षक बिना सूचनाओं तथा विचारों के आदान प्रदान के संभव नहीं है। ठीक है, शिक्षा के क्षेत्र में ICT के निम्नलिखित महत्व है और कहा गया कि शिक्षा के क्षेत्र में ICT का महत्व निम्नलिखित है। पहला क्या महत्व है? तो शैक्षिक ज्ञान का प्रसार करना, मीन्स अपने ज्ञान का प्रसार करना, ये इसका पहला महत्व होता है। सीखने वाला ज्ञान, शैक्षिक ज्ञान मतलब क्या होता है? सीखने वाला ज्ञान का प्रचार प्रसार करना, मतलब प्रसार करना, बढ़ाना उसको। ठीक है, फिर दूसरा है शैक्षिक ज्ञान का भंडारण करना, शैक्षिक ज्ञान का भंडारण करना इसका महत्व है। तीसरा है विभिन्न सूचनाओं का आदान प्रदान करना, मीन्स जितनी भी सूचनाएं हैं उसका आदान प्रदान करना, ये ICT का महत्व है। तीसरा है विद्यार्थियों के लिए उपयोगी, या जो है ना विद्यार्थियों के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है, क्योंकि विद्यार्थी क्या कर सकते हैं, इसके थ्रू से नोट्स बना के रख सकते हैं, है ना, मतलब सारे सूचनाओं को जो है ना वो एक एकत्रित करके रख सकते हैं। उसके साथ साथ ये शिक्षकों के लिए भी उपयोगी है, क्योंकि शिक्षक जो है पढ़ाने के लिए भी क्या कर सकता है, इसका प्रयोग कर सकता है, नोट्स बनाने के लिए प्रयोग कर सकता है। ठीक है, हर चीज़ को एक जगह एकत्रित करके रखने का प्रयोग कर सकता है।